transfer in computer architecture, यह जो mode of transfer है क्या, यह जो mode mode बोज रहा है, यह mode of transfer है actually है क्या, देखिए, एक तरफ हमारा CPU होता है, CPU को हम लोग अपना इसे computer system भी कह सकते हैं, ठीक है, और एक तरफ हमारा I.O. devices, I.O. devices में जैसे हमारा keyboard है, monitors है, printers है, scanners है, तो इन दोनों के बीच में जो data का जो transfer होता है, वो कई सारी तरीके से हो सकता है, यह जो हमारा CPU और I.O. devices के बीच में जो data transfer का जो mechanism है, वो एक या दो या तीन तरीके से हो सकता है, इस mechanism को बोलते है, mode of transfer, तो mode of transfer में हम लोग इस बात करते हैं कि CPU और I.O. devices के बीच में data transfer कैसे हो रहा है, तो आईए नेक्स वीडियो में हम लोग इसके बारे में जानते हैं, थैंक यू.